सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका to this much awaited video जिसका आपको था इंतजार, must do topics and priority questions for the CA final audit May 24 exams. So if you are excited for this video, make sure आप वीडियो को लाइक जरूर कर दे ताकि ये बाकी CA final students तक भी जा सके और कहीं ना कहीं उनका भी भला हो सके, क्योंकि किसी ने सही कहा है, कर भला तो हो भला। So without much ado let's begin with this video. और ये रही आपकी मस्ट do topics की list. Before beginning the video छोटा सा डिस्क्लेमर, छोटी सी बात मैं आपसे करना चाहूंगा। सर क्या, सबसे पहले तो ये वीडियो उन बच्चों के लिए जिन्होंने अभी तक ऑडिट की तैयारी करी नहीं है, या अगर करी भी है तो बस ऑडिट को रीड कर रखा है, अच्छे से कवर नहीं किया, ठीक है। तो उनका ऐसा एक्सपेक्टेशन है कि सर हमको ना कुछ ऐसे टॉपिक्स बता दो जो हम अब जो बचा हुआ टाइम है उनको अच्छे से करके चले जाएं ताकि किसी तरह पास हो जाए और हमारी नैया पार लग जाए। तो भाई आपके लिए ये वीडियो है, काम आ सकती है, ठीक है सर। दूसरे बच्चे जिनकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही है और उनको ये जानना है कि सर जब हमें ऑडिट में 3 दिन मिलेंगे तो प्रायोरिटी पे कौन से टॉपिक्स करने हैं, वो भी आपको इस वीडियो में काम आ सकते हैं। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर समझ गए। तो डिस्क्लेमर बड़ा प्यारा है, 3 दिन है ऑडिट के लिए, ठीक है। So it is always better to cover all the topics, but अगर आपको लगता है नहीं नहीं मैं तो सेलेक्टिव कवरेज करना चाहता हूं या फिर मैं सारे तो टॉपिक्स कवर करना चाहता हूं बट कुछ टॉपिक्स को प्रायोरिटी पे करना चाहता हूं, these are the things you should consider. क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। सबसे पहले सर बात करते हैं स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग। ये जो स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग है ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सर यहाँ पे कौन से स्टैंडर्ड्स की बात हो रही है? जो आपके 200 से 700 की सीरीज है, जो आपकी 200 से 700 की सीरीज है, ये आप मान के चलो एग्जाम में अराउंड आपको 50 मार्क्स दे सकती है। अब इसमें से भी ये जो स्टैंडर्ड्स हैं इनको आपने प्रायोरिटी पे करके चलना है, प्लस जिनको मैंने रेड में मार्क किया है, जिनको मैंने रेड में मार्क किया है, ये आपके रिसेंट आरटीपीज और एमटीपीज में आए हैं। So these become very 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 important for your exams. इनको प्लीज अच्छे से कवर करके चलना, इनमें कोई भी काम चोरी करने का स्कोप नहीं है। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर समझ गए। सर क्या करें बाकी स्टैंडर्ड्स का इसके अलावा? या देखो 100 पेजेस की बुकलेट दी है स्टैंडर्ड्स के लिए, ठीक है। And considering the weightage of 50 marks, मुझे लगता है आपको कवर, कवर तो सब अच्छे से करने चाहिए, कवर तो सब अच्छे से करने चाहिए, बट प्रायोरिटी पे आप इनको कवर करके चलो। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। अब मुझे पता है आप बहुत अच्छे बच्चे हो, ठीक है, जैसे जैसे मैं बताऊंगा वैसे वैसे करके चलोगे। हाँ सर पक्का। अब आते हैं सर प्रोफेशनल एथिक्स। ये अनदर जोन है जो आपको बहुत सारे नंबर बटोरने में हेल्प कर सकता है। 20 मार्क्स की वेटेज, मतलब इससे अच्छा क्या हो सकता है? सबसे आसान सबसे प्यारा टॉपिक और आपको 20 मार्क्स देके जा रहा है। देखो 40 में से अगर 20 तो इसी में से मिल जाएंगे, पास होने के लिए कितने चाहिए? 40, 20 तो यही देके जा रहे हैं। तो अगर आपने प्रोफेशनल एथिक्स एकदम बढ़िया तरीके से कर लिया ना, मजा आ जाएगा। सबसे पहली प्रायोरिटी पे क्या करना है सर? स्केड्यूल्स करने हैं। ये जो स्केड्यूल है आप मान के चलो 20 में से 12 से 15 नंबर तो आपको स्केड्यूल दे जाएंगे, ठीक है सर। फिर आप करना council general guideline, then go ahead with the initial provision. Professional ethics आपने पढ़ना कैसे, बस आपने फोकस करना है मेनली क्लॉजेस पे, कि जो क्लॉजेस हैं, स्केड्यूल्स की बात कर रहा हूं, जो क्लॉजेस हैं उनका नंबर, पार्ट और स्केड्यूल आपको याद रहे, ठीक है सर। जैसे ही आप वो लिखोगे एग्जामिनर का मन एकदम खुश-खुश हो जाएगा। फिर आपने वो जो क्लॉज याद कर रखा है वो लिख देना एकदम एग्जैक्टली।
सर हम क्या थोड़ा अपने वर्ड्स में लिख सकते हैं? देखो आप थोड़ा अपने वर्ड्स में लिख सकते हो, बट मीनिंग वही बैठना चाहिए, कीवर्ड्स वही बैठने चाहिए, तो जितना हो सके icai की लैंग्वेज लिखनी है, ठीक है सर। प्लस वो जो क्लॉज के साथ मीठी मीठी लाइन होती है, जैसे clause 1 part 1 of first schedule, कि ये क्लॉज लाया क्यों गया, to this is clause is intended to safeguard, ये कहीं ना कहीं पब्लिक को सेफगार्ड करता है from unqualified accountants who are working under the wheel of qualified accountant. तो ये जो मीठी मीठी लाइन है इनको क्लॉजेस के साथ अच्छे से रिवाइज करके चलना, जो नीचे की बातें उनको बस अच्छे से समझ के चलना, क्योंकि एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन आएगा तो आपको पता होना चाहिए कि ये कौन से क्लॉज से रिलेटेड है। क्या ये बात समझ आती है? हाँ sir. Plus sir professional ethics में तो बड़े सारे क्वेश्चन है, तो हम, हमें कौन से ऐसे क्वेश्चन है जिनको करना ही करना है। तो अगर आपने अपने पिछले रिविजन्स में कुछ क्वेश्चन मार्क कर रखे हैं तो सिर्फ उन्हीं को करना, काम चल जाएगा, क्योंकि बाकी क्वेश्चन आपसे हो गए होंगे तभी आपने मार्क नहीं करे, ठीक है। प्लस कई बच्चे हैं सर हमने तो कुछ मार्क ही नहीं कर रखा, हमने तो कुछ मार्क ही नहीं कर रखा, हम क्या करें? तो आपके लिए, आपके लिए मैंने प्रायोरिटी क्वेश्चंस वाली लिस्ट बना दी है कि एटलीस्ट अगर कुछ मार्क नहीं कर रखा तो ये क्वेश्चंस करके जाना, क्योंकि अगर मैं स्टूडेंट होता तो मैं यही वाले क्वेश्चंस को पकड़ता, इनमें काफी ज्यादा एनालिटिकल स्किल्स और वो वाले क्वेश्चंस इंक्लूडेड है जिनमें 2 से 3 क्लॉज इंक्लूड होते हैं, ठीक है। तो ये आपके काम आ जाएंगे। समझ गए सर, बड़े, ये तो बड़ा ही अच्छा हो गया। फिर आता है एस क्यू सी वन और एस ए टू ट्वेंटी, ये मैंने यहां कवर नहीं किया, इसको अलग से इज्जत देंगे। icai भी इसको अलग से इज्जत देता है, पूरा चैप्टर 1 इसके ऊपर है। ये आपने कैसे कवर करना है, इसमें कुछ मत करना। मैंने आपके लिए एक रिवीजन वीडियो डाल रखी है अराउंड 45 मिनट्स की, ठीक है। वो जो 45 मिनट्स की रिवीजन है उसको देखना, पूरे एस क्यू सी वन और एस ए टू ट्वेंटी पे आपको कंफर्ट आ जाएगा। Then just go and solve the question, जितने भी क्वेश्चन हैं इनको बस सॉल्व कर लेना और कुछ करने की जरूरत नहीं है, और कुछ करने की जरूरत नहीं है। 5 नंबर यहां पे भी आपके पक्के हो गए, तो 50 नंबर स्टैंडर्ड्स के, 20 नंबर प्रोफेशनल एथिक्स के एंड 5 नंबर S Q C one S A two twenty, यानी आप मान लो 75 मार्क्स का पेपर तो यहीं से कवर हो गया, ठीक है सर। अब जो बाकी ऑडिट्स हैं इनको कैसे कवर करना है, ध्यान से समझना। सबसे पहले सबसे इजी सबसे स्कोरिंग आते हैं पीएसयू ऑडिट और ग्रुप ऑडिट। इनमें से एक में से तो क्वेश्चन आएगा आएगा, किस्मत अच्छी रही तो दोनों ही आ जाएंगे, बट इनमें से एक में से तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा पास्ट ट्रेंड्स और एमटीपी को ध्यान में रखते हुए, तो ये भी आपको 5 नंबर दे सकते हैं। प्लस एक और टॉपिक है जो बहुत ही कॉन्सेप्चुअल और प्यारा टॉपिक है, जो बहुत स्कोरिंग है for your exams, that is bank audit. अगर आप बैंक ऑडिट देखो, एमटीपी 1 में 7 मार्क्स, एमटीपी 2 में 11 मार्क्स, तो देखो 7 से 11 नंबर की वेटेज है एंड ट्रस्ट मी करने में भी बड़ा मजा आता है। अगर आप इसकी रिवीजन की बात करो, I think 1 hour 11 minutes, 1 hour 11 minutes की आपको पूरी रिवीजन मैंने कॉम्प्रीहेंसिवली बैंक ऑडिट कवर करके दे रखी है। एंड ट्रस्ट मी icai भी ना इसमें से ज्यादा तड़कते भड़कते सवाल नहीं पूछ रहा। एक icai ने ट्रेंड बना रखा है, उसी ट्रेंड पे चलते रहते हैं और वैसी क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो I feel bank audit is also very scoring for your exams. तो ये सर बातें तो समझ आ गई। और कौन सा ऐसा टॉपिक है जो icai को बहुत पसंद है, that is due diligence, forensic and investigation. Even अगर आप एमटीपी में देखो तो एक एमटीपी में इन्होंने पूछा फॉरेंसिक, दूसरे में पूछा इन्वेस्टिगेशन। मैं कहता हूं तीनों करके जाओ, मैं कहता हूं तीनों करके जाओ। ड्यू डिलीजेंस I think 3 page में कवर्ड है नोट्स में, फॉरेंसिक 4 पेज में और इन्वेस्टिगेशन होगा 7 से 8 पेज में, ठीक है। आपने इनको प्रॉपरली कवर करके चलना है, बिकॉज 10 से 12 पेज अगर आपने शांति से पढ़ लिए, आपको खुद को एक कंफर्ट रहेगा कि यार हाँ 5 नंबर और इकट्ठे हो गए, ठीक है सर। अब कई बच्चों के मन में रहता है सर ये जो बाकी स्टैंडर्ड्स ऐड हुए ना, इनका क्या करें यार, देखो इनकी टेंशन लेने से पहले ना इन पे एक्शन ले लेना। क्या बढ़िया बात बोली ना मैंने, इनकी टेंशन लेने से पहले इन पे एक्शन ले लेना। आप क्या करते हो ना, आप इनकी टेंशन में ना यहाँ कुछ नहीं कर पाते। तो पहली प्रायोरिटी क्या है, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग, उसको अच्छे से करके चलोगे ना तो आपको खुद को संतुष्टि रहेगी कि यार हाँ मेरे 40 से 50 नंबर तो पूरे हो गए, ठीक है सर। फिर आपने प्रोफेशनल एथिक्स कर लिया तो आपको ये लगेगा यार मैं पास तो हो ही जाऊंगा। अब जब इंसान को लगता है ना मैं पास हो जाऊंगा तो फिर वो हीरो बन जाता है, फिर उसके अंदर एक अलग ही एनर्जी आती है। तो फिर आपने उस एनर्जी के साथ ये तीन टॉपिक और कवर कर लेने हैं तो और मजा आ जाएगा। फिर आप देखना what is your position at that time. अगर आपकी पोजीशन है कि यार अब ये वाले स्टैंडर्ड्स कवर कर सकते हो तो आप मान के चलो पांच नंबर से पांच नंबर के स्टैंडर्ड्स आएंगे। और icai क्या करता है ना, ऑप्शन दे देता है। जैसे पहले एमटीपी में उसने क्या किया, एसए 800 और एसआरई के बीच में ऑप्शन दे दिया। दूसरे एमटीपी में क्या किया, एसआरएस और एसएई इनके बीच में ऑप्शन दे दिया। सो अगर यही ट्रेंड चलता रहा तो भाई पांच ही नंबर के हैं, पांच ही नंबर के और ऑप्शन आएगा। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर कवर भी करना है तो एटलीस्ट पहली प्रायोरिटी पे 800 सीरीज, एसआरएस और ऐसे ही कर लेना। Then if you have time go ahead with SRE वाली सीरीज। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। और दो टॉपिक मेरे दिल के टॉपिक हैं, मुझे ऐसा लगता है कि अभी तक तो icai ने एमटीपी में तो इनकी शक्ल नहीं दिखाई, बट दिल कहता है icai पूछ सकता है, और ये भी आपको 5 टू 10 मार्क्स के मिल सकते हैं पेपर में। That is कारो 2020, वेरी इजी, 20 मिनट्स की मैंने रिवीजन वीडियो डाल रखी है, मजा आ जाएगा। प्लस एनबीएफसी ऑडिट पूरा एक घंटे में टॉपिक ही पूरा कवर करा रखा है। सो कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है। जिनकी अभी तक कोई तैयारी नहीं हुई है, आप इजीली अच्छे से कवर करके पास हो सकते हो। बस आपके अंदर वो शिद्दत से मेहनत करने वाली वो होती है ना चाह, वो होनी चाहिए। ट्रस्ट मी, हो जाएगा। अगर मेहनत करेंगे तो हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Plus I was talking about this priority questions list. ये जो प्रायोरिटी क्वेश्चंस लिस्ट है, ये आपने ना क्वेश्चंस कब करने, जब नोट्स कवर कर रखे हो। यानी पहली प्रायोरिटी तो नोट्स है, उसके बाद आप एक क्वेश्चंस की तरफ जाओगे ताकि आप ये देख सको कि आपसे क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं कि नहीं, प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हो पा रही है कि नहीं, क्वेश्चंस हो पा रहे हैं कि नहीं, तो ये आपने करना है। प्लस मैंने आपको एक क्वेश्चन बैंक की अडेंडम फाइल भी दी है, क्योंकि कई बच्चों का रहता है सर कि जो रिसेंट आरटीपीज और एमटीपीज के क्वेश्चंस होते हैं ये तो क्वेश्चन बैंक में होते ही नहीं, क्योंकि क्वेश्चन बैंक तो पहले प्रिंट हुआ होता है। हाँ सर, तो उसकी भी हमको कंपाइलेशन मिलनी चाहिए। मिलनी क्या चाहिए, मिल चुकी है, ठीक है। तो मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर ऑलरेडी आपके लिए शेयर कर रखी है, clear CA with shubham keswani करके टेलीग्राम चैनल है, वहां आपको RTP MTP November 23, RTP MTP 1 May 24, this is very important for your May 24 exams, ये वहां पे मिल जाएगी, ठीक है सर। और ये जो क्वेश्चंस मैंने इसमें सेलेक्टेड आपको दिए हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं है। डायरेक्ट क्वेश्चंस तो आपके नोट से ही कवर हो जाएंगे। ये वो क्वेश्चंस है जहां पे इंटरप्रिटेशन स्किल्स की रिक्वायरमेंट होती है, जिनको अगर आप क्वेश्चन बैंक से करके जाओगे और एग्जाम में मिले तो ही एग्जाम में हो पाएंगे, वरना टफ हो जाता है एग्जाम में कवर करना, ठीक है। सो इनको आपने अच्छे से करके चलना है। डायरेक्ट क्वेश्चंस आप नोट से मैनेज कर सकते हो। प्लस क्वेश्चन बैंक में हर टॉपिक में, ये बात ध्यान से समझना, क्वेश्चन बैंक के हर टॉपिक में जो icai के एसएम में उन्होंने केस स्टडीज और इंटीग्रेटेड केस सिनेरियोज डाले हैं ना, वो तो आपने करने ही करने हैं, वो तो आपने करने ही करने हैं। तो सर ये कौन से क्वेश्चन है? ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस हैं जो icai ने केस स्टडी और इंटीग्रेटेड केस सिनेरियोज डाले हैं, जिसमें बड़े-बड़े क्वेश्चन होते हैं, उसके नीचे चार पांच, चार पांच क्वेश्चन होते हैं, वो तो आपने हर टॉपिक के करने, उसमें कोई कंजूसी नहीं छोड़ सकते। ये वो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस हैं जो पास्ट आरटीपी, एमटीपी, स्टडी मटेरियल और पास्ट एग्जाम क्वेश्चन में आए हैं। क्योंकि इनकी मात्रा ज्यादा होती है तो इसमें मैंने आपको छटनी करके दी है। बट जो ये इंटीग्रेटेड केस सिनेरियो है तो हर, हर चैप्टर में एक आध ही होता है, तो वो जो हर चैप्टर में एक आध इंटीग्रेटेड केस सिनेरियो है उसमें कोई काम चोरी मत करना, उसको अच्छे से करके जाना। समझ गए मेरी बात? हाँ, क्योंकि कई बच्चे बोलेंगे सर हम तो ये करके गए, इंटीग्रेटेड केस सिनेरियो करके ही नहीं गए, आपने बोला थोड़ी था। Common sense is not so common, तो बता दिया तुमको करके जाना है, ठीक है, ठीक है सर। एंड, uh, लास्ट में make sure you are solving the ICAI MTP 2। बहुत अच्छी icai ने एमटीपी बनाई है, एकदम classic MTP, perfect blend of new questions with classic old age question. तो ये जो आपकी सेकंड और थर्ड रिवीजन होगी ऑडिट की, उसके बाद आपने जरूर सॉल्व करना एंड आपको समझ आ जाएगा कि कैसे पेपर के साथ 3 घंटे में डील करना है, कैसे आपने ऑडिट के पेपर के साथ 3 घंटे में डील करना है। तो दोस्तों ये जो आपको फाइल है ये टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अब मेरी आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, टेंशन कम लिया करो, टेंशन कम लिया करो, एक्शन ज्यादा लिया करो। जैसे जैसे मैंने प्रायोरिटी बताई है इसी प्रायोरिटी में आपने चीजों को अच्छे से कवर करके चलना है। जैसी पहली चीज कवर होती है ना, खुद ही को संतुष्टि मिलती है कि चलो दूसरी पे चलते हैं। जैसी दूसरी कवर होगी तो खुद ही संतुष्टि मिलेगी कि तीसरे पे चलते हैं। एंड ट्रस्ट मी सब हो जाएगा, ट्रस्ट मी सब हो जाएगा, सब एकदम चंगा हो जाएगा और आपका रिजल्ट भी बढ़िया आ जाएगा। बस आपने अपने ऊपर भरोसा रखना है। हम कई बार बोलते हैं वो मेरे पे भरोसा नहीं रखता, वो मेरे पे भरोसा नहीं रखती, तुम रखते हो, तुम रखते हो। सबसे पहले तो तुम ही खुद पे सेल्फ डाउट करते हो। हाँ, तो सेल्फ डाउट को भगाओ, किताबों को गले लगाओ और पढ़ाई पे लग जाओ। So that's all for today, that's all for right now. Video अच्छी लगे तो do give it a like ताकि बाकी सीए स्टूडेंट्स तक पहुंच सके। And yes, stay subscribe to the channel for more such videos. And last में वही बोलूंगा जो हमेशा बोलता हूं, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। लगे रहो।